हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। बात करेंगे ट्वेंटी सिक्स ऑफ मार्च के फर्स्ट एडिटोरियल सेशन की। स्टार्ट करेंगे और उससे पहले थोड़ी सी जानकारी दूंगा कुछ कोर्सेज के बारे में। ये एक ग्रामर का कोर्स जो चल रहा है, यहाँ पर अब टेंस स्टार्ट कर चुके हैं। पीछे हमने नौ टॉपिक्स डिस्कस कर लिए हैं। तो ये कोर्स कंप्लीशन की ओर ही है, आप समय रहते इसको बाई कर सकते हैं। यहाँ पर जो भी सेशन आपको मिलते हैं वो सब डिजिटल बोर्ड पर मिलेंगे, पीडीएफ साथ में उपलब्ध होगा। हर एक सेशन का जो ड्यूरेशन रहता है पचास मिनट से ज़्यादा का ही रहेगा, ठीक है। तो ये कोर्स आपके लिए बहुत ही खास तरीके से डिज़ाइन किया गया है और एक ही कोर्स जिससे आप हर एक एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको बाई करने के लिए आपको ये एप्लीकेशन डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से। प्ले स्टोर पर सीधा सर्च कर सकते हैं Ashish Classes, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आप इसे डाउनलोड करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपको और भी कोर्सेज नजर आएंगे, जिनमें मुख्य कोर्सेज की अगर बात करें तो क्लोज टेस्ट और पैराजम्बल का कोर्स उपलब्ध है। यहाँ पर कुछ ई बुक्स भी हैं। ये वाला जो एडिटोरियल बैच पता ही आपको हर वेंसडे को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर दो एडिटोरियल्स पीडीएफ के साथ उपलब्ध होते हैं आपको। पुराने एडिटोरियल्स भी उपलब्ध हैं, ठीक है। इस बार वाला भी जल्दी लॉन्च कर दिया जाएगा। जो पिछले एडिटोरियल्स हैं, केवल English सीखना ही चूंकि हमारा उद्देश्य है इस चैनल पर, तो यहाँ पर हम करंट अफेयर्स डिस्कस नहीं करते। हालांकि अब लेटेस्ट पढ़ते हैं तो करंट अफेयर्स भी अपडेट होता रहता है, लेकिन अगर आपको English सीखने से ही मतलब है तो पुराने एडिटोरियल्स भी आप प्राप्त कर सकते हैं, यहाँ पर उपलब्ध है, ठीक है। आइए स्टार्ट करेंगे। फास्टर sooner, फास्टर और तेज गति से, sooner और जल्दी, ठीक है। फास्टर फास्ट की डिग्री कंपैरेटिव है, sooner सून की डिग्री कंपैरेटिव है। किसके लिए है? वैक्सीनेशन के लिए है। और तेज गति से और जल्दी, क्या कहना चाह रहा है? जस्ट थ्री वीक्स आफ्टर, केवल तीन सप्ताह के बाद। It rolled out, roll out का मतलब होता है इंट्रोड्यूस करना। आप किसी चीज को लॉन्च करते हो, इंट्रोड्यूस करते हो, पहली बार सामने लेकर आते हो, उसे कहते हैं रोल आउट। तो कह रहा है कि तीन सप्ताह के बाद, किसके तीन सप्ताह के बाद? जब लॉन्च कर दिया सेकंड फेज, दूसरा चरण, फेज का मतलब स्टेज, दूसरा चरण किसका? मास वैक्सीनेशन प्रोग्राम का। मास वैक्सीनेशन प्रोग्राम किसकी बात कर रहा है? मतलब बड़े स्तर पर जो टीकाकरण कार्यक्रम चल रहा है उसके लिए। मास का मतलब यहाँ पे जनसमूह के लिए यूज कर सकते हो, बड़े स्तर पर यूज कर सकते हो। तो बड़े स्तर पर जो सेकंड फेज यहाँ पे स्टार्ट किया है टीकाकरण का लोगों के लिए, और लोग कौन से? जिनकी आयु है साठ वर्ष से अधिक, और उनके लिए जिनकी आयु है पैंतालीस वर्ष से अधिक, और ये साथ में कोमॉर्बिडिटीज, कोमॉर्बिडिटीज का मतलब है जिनमें साथ में और बीमारियां हैं, ठीक है। तो जिनको कोरोना है या फिर मान लीजिए आ, मतलब पैंतालीस वर्ष से अधिक की आयु है लेकिन साथ में और बीमारियां भी हैं, जैसे बीपी, शुगर, कुछ और बीमारियां भी अगर हैं, तो उनके लिए टीकाकरण कार्यक्रम जो सेकेंड फेज स्टार्ट हुआ इस प्रकार से तीन सप्ताह के बाद, इट यहाँ पे सब्जेक्ट है, ठीक है, इसकी वर्ब जो रोल आउट दे रखी थी। अब देखो बताया है कि इट आया किसके लिए था? भारत के लिए। इंडिया हैज now undertaken, Bharat ने अब अंडरटेक किया है। अंडरटेक का मतलब बिगिन करना है, अंडरटेक का मतलब किसी चीज में शामिल होना है। तो भारत ने अब स्टार्ट कर दिया है क्या? Course correction.
कोर्स करेक्शन का मतलब है जो भी चीजें भारत कर रहा है उसमें सुधार करना शुरू कर दिया है। पहले जो भारत ने मार्ग अपनाया था उसमें यहां पे करेक्ट करना शुरू कर दिया उस चीज को, भारत ने सुधार करना शुरू कर दिया है। सुधार क्या किया है? टू वैक्सीनेट एनीवन, किसी को भी भारत वैक्सीनेट करेगा। वैक्सीनेट का टीकाकरण करना, एनीवन किसी को भी, अबव 45 ईयर्स जिसकी आयु 45 वर्ष से अधिक है। इमटीरियल ऑफ, इमटीरियल ऑफ का मतलब होता है इररेलेवेंट ऑफ, इररेलेवेंट ऑफ, ठीक है। तो वो व्यक्ति जो कि मतलब 45 वर्ष से अधिक है, अब इस बात से कोई लेना देना नहीं है, है ना। इमटीरियल ऑफ का मतलब इस बात से कोई लेना देना नहीं है, ये बात इनसिग्निफिकेंट है, इसका मतलब इनसिग्निफिकेंट भी होता है, ये बात महत्वहीन है यहां पर, इनसिग्निफिकेंट। क्या बात महत्वहीन है कि comorbidity status from April first, कि कोमॉर्बिडिटी जो है यहां पर मायने नहीं रखेगा, कब से? ये 1 अप्रैल से। एक बार फिर समझना, ये कह रहा है 3 सप्ताह के बाद, 3 सप्ताह कौन से काउंट कर रहा है? जब भारत ने पहली बार यहां पे लॉन्च किया दूसरा फेज मास वैक्सीनेशन प्रोग्राम का, उन लोगों के लिए जो 60 वर्ष से अधिक आयु जिनकी है या 45 वर्ष से अधिक आयु है, कोमॉर्बिडिटी साथ में है, उनके लिए भारत ने अब कोर्स करेक्शन यहां पे ले लिया है, शुरू स्टार्ट कर दिया है। मीन्स भारत ने एक नया तरीका, मतलब थोड़ा इंप्रूवमेंट किया है अपने स्ट्रेटजी, अपने अप्रोच में। और वो क्या तरीका यहां पे इंप्रूव किया है कि अब भारत में वैक्सीनेशन हर एक के लिए है जिसकी आयु 45 वर्ष से अधिक है, कोमॉर्बिडिटी से कोई मतलब नहीं है, और ये कब से? 1 अप्रैल से स्टार्ट हो जाएगा। बात समझ में आ गई? ये है कोर्स करेक्शन। देखने वाली चीजें, इट सब्जेक्ट था, रोल आउट इसकी वर्ब थी, इंडिया सब्जेक्ट था, हैज इसकी वर्ब है, ठीक है। रोल आउट का मतलब बता दिया मैंने, इंट्रोड्यूस या लॉन्च करना है। इमटीरियल है, इसका मतलब इररेलेवेंट है, इनसिग्निफिकेंट है, अनइम्पोर्टेंट है। आगे देखिए, by following the UK model, by preposition है तो आईएनजी लग गया। ये आईएनजी क्यों लगता है? That I have told you many times कि भाई अगर आपको प्रेपोजिशन के बाद में ऑब्जेक्ट चाहिए तो पता ही है आपको कि preposition without object can not be used. तो अगर आपको ऑब्जेक्ट चाहिए इसके बाद में तो निश्चित रूप से आपको वर्ब को ऑब्जेक्ट बनाने के लिए आईएनजी प्लेस करना ही पड़ेगा। तो by following the UK model, UK model को फॉलो करते हुए, यूके मॉडल कौन सा? वैक्सीनेशन का, टीकाकरण का यूके मॉडल फॉलो करते हुए, बेस्ड ऑन जो कि आधारित हो किस पर? एज बैंड्स, बैंड्स का मतलब है ग्रुप, एज ग्रुप्स पर, ठीक है। रेदर देन किसकी बजाय? कोमॉर्बिडिटीज, मतलब साथ में बीमारी है कि नहीं इस आधार पर नहीं, बल्कि एज आधारित। यूके मॉडल ऐसा ही है, यूके में कैसे वैक्सीनेशन किया जा रहा है उसको फॉलो किया है भारत ने। यूके मॉडल ऐसा है कि वहां पे वैक्सीनेशन किया जा रहा है एज के आधार पर, वहां पे कोमॉर्बिडिटीज नहीं देखी जा रही। तो इस प्रकार से इसको फॉलो करते हुए मिलियंस वुड बिकम, वुड आ रहा है क्योंकि ये इमेजिनेशन है, ये आप मतलब सोच रहे हो ऐसा कि ऐसा होगा। तो मिलियंस, लाखों लोग जो हैं, मिलियंस इसलिए है क्योंकि इससे पहले कोई संख्या नहीं है। जब इससे पहले कोई संख्या नहीं है देन वी कैन, uh, यहाँ पे, uh, we can consider that the given word is, uh, trying to convey us the indefinite number. इसी कारण से यहाँ पे मिलियंस आ रहा है।
तो मिलियंस वुड बिकम एलिजिबल, तो लाखों लोग जो हैं वो योग्य होंगे किसके, रिसीव द वैक्सीन, इस टीके को प्राप्त करने के लिए, एंड बी फुल्ली प्रोटेक्टेड, और पूरी तरह से प्रोटेक्ट हो जाने के लिए, ठीक है। तो कह रहा है इस प्रकार से ये जो यूके मॉडल फॉलो किया है वैक्सीनेशन का, ऐसा करके जो कि एज आधारित ये मॉडल है, एज ग्रुप के आधार पर है, कोमॉर्बिडिटीज के आधार पर नहीं है, तो मिलियंस लोग जो हैं वो यहाँ पे योग्य बन जाएँगे, एलिजिबल हो जाएँगे वैक्सीन प्राप्त करने के, और ये योग्य हो जाएँगे किसके, कि फुली प्रोटेक्टेड भी हो जाएँगे। ये, ये वुड है, इसी जुड़ा वुड बी फुली प्रोटेक्टेड, ये पूरी तरीके सुरक्षित भी हो जाएँगे बीमारी से। बात समझ में आ गई यहाँ तक? आगे बढ़े। इंडीड, वास्तव में, रियली, पीपल विद कॉमॉर्बिडिटीज, वो लोग जिनके साथ में बीमारियाँ हैं, वो लोग आर इसको देख के आ रहे हैं, एट ग्रेटर रिस्क, उनको बहुत ज्यादा खतरा है, ठीक है, उन्हें कहीं ज्यादा खतरा है। ग्रेटर डिग्री कंपैरेटिव है, कंपैरेटिव है इसका मतलब ये मतलब और जो खतरा है और लोगों को उससे ज्यादा खतरा इनको है जिनको कोमॉर्बिडिटीज है। खतरा किस चीज का है? और बिकमिंग क्रिटिकली इल, कि हो सकता है कि बहुत ज्यादा बीमार पड़ जाए, क्रिटिकली मतलब सीरियसली ये और ज्यादा बीमार पड़ जाए, एंड इवन डाइंग, और यहाँ तक कि इवन यहाँ पे स्ट्रेस डाल रहा है, और यहाँ तक कि मरने का भी खतरा है इनको, कि मर भी जाएँ जिनको बीमारियाँ हैं। हाउएवर, फिर भी द लिस्ट ऑफ कॉमॉर्बिडिटीज, जो सूची है जो साथ की बीमारियों की, कॉमॉर्बिडिटीज की, that made a person eligible for a vaccine, जिसने कि लोगों को योग्य बनाया किसके लिए, जो लिस्ट बनाई है कॉमॉर्बिडिटीज की, जिससे कि लोग जो हैं एलिजिबल हो गए। एलिजिबल किस चीज के लिए हो गए, अगर ये दे रखा हो तो फॉर लगेगा, किस चीज के लिए एलिजिबल है उसके लिए फॉर लगेगा। अगर आप सोचेंगे कि पिछले स्लाइड में यहाँ पे एलिजिबल में फॉर क्यों नहीं आया, तो यहाँ पे तो आपको वर्ब दे रखा है टू रिसीव इन्फिनेटिव, अगर आपको ऑब्जेक्ट दे रखा हो तब आपकी ऐसा करना है। तो यहाँ पे देखो ऑब्जेक्ट दे रखा है कि आपको नाउन दे रखा है, नाउन से पहले ए दे रखा है, तो इसलिए फॉर लगा हुआ है, ठीक है। वहां तो टू रिसीव पूरा ही एक ऑब्जेक्ट बन रहा है। तो कह रहा है कि एलिजिबल किसके लिए हो जाएँगे, वैक्सीन के लिए। तो ये जो लिस्ट थी was not only highly restrictive, वो ना केवल हाईली रेस्ट्रिक्टिव थी, हाईली उच्च स्तर पर एडवर्ब है, रेस्ट्रिक्टिव मतलब प्रतिबंधात्मक, ठीक है, कॉन्स्ट्रेनिंग कह सकते हो, बट ऑल्सो, बल्कि नॉट ओनली बट ऑल्सो आ गया, फोकस्ड ऑन, फोकस्ड में ऑन लगेगा, बल्कि ये केंद्रित थी किस पर, मल्टीपल कॉमॉर्बिडिटीज, अनेकों कॉमॉर्बिडिटीज पर, and that too of severe nature, और वो कॉमॉर्बिडिटीज जो कि वो भी ऐसी कॉमॉर्बिडिटीज जो कि सीवियर नेचर की थी, गंभीर प्रकृति की थी। एक बार फिर समझना, हाउएवर हालाँकि जो लिस्ट थी कॉमॉर्बिडिटीज की, वो लिस्ट जिसने कि लोगों को एलिजिबल किया, भी आप लिस्ट बना के दी कि ये कॉमॉर्बिडिटीज अगर हैं तो आप वैक्सीन, अ, लगा सकते हो, ठीक है। तो वो जो लिस्ट बनी कॉमॉर्बिडिटीज की जिसने कि लोगों को, अ, एलिजिबल किया वैक्सीन के लिए, वो जो लिस्ट थी, अब लिस्ट के लिए वो जा रहा है, वो ना केवल हाईली रेस्ट्रिक्टिव थी, है ना, ना केवल मतलब कहें कि काफी ज्यादा प्रतिबंधात्मक थी, बल्कि फोकस्ड थी मल्टीपल कॉमॉर्बिडिटीज पर, ठीक है ना। तो मतलब इस लिस्ट में अगर कोई आ गया तो ये वैक्सीन नहीं मिलेगी, इस लिस्ट में आया तो वैक्सीन लग जाएगी, ऐसी लिस्ट बना बना रखी थी। तो ये ना केवल हाईली रेस्ट्रिक्टिव थी बल्कि ये मल्टीपल कॉमॉर्बिडिटीज पर आधारित थी, और वो भी सीवियर नेचर की कॉमॉर्बिडिटीज, वो भी वो कॉमॉर्बिडिटीज, वो भी वो बीमारियाँ जो कि काफ़ी गंभीर प्रकृति की थी। अगर वो बीमारियों से व्यक्ति कोई सफ़र कर रहा है तो उनको वैक्सीन नहीं लगनी है, ऐसा पहले हुआ करता था। ऑल्सो साथ ही देखो, ऑल्सो का प्रयोग है, वो सेंटेंस के स्टार्ट में कर सकते हो या फिर मैन वर्ब से पहले कर सकते हो, ठीक है। साथ ही देखो the need for a medical certificate, एक आवश्यकता हुआ करती थी कि मेडिकल सर्टिफिकेट भी चाहिए, ठीक है। पहले तो आपको कोमॉर्बिडिटी दर्शानी पड़ेगी, भाई आप वैक्सीन लगाने के लिए गए, पहले तो आपसे ये पूछा जाएगा कोई कोई बीमारी साथ में है कि नहीं है, पहले तो उसका बताओ, उसके बाद में आप मेडिकल सर्टिफिकेट भी दिखाओ, ठीक है। इसका मतलब ये था meant that vaccinating as many people as quickly, इसका मतलब ये था, अब वैक्सीनेटिंग यहाँ पे जेरेंड बन रहा है क्योंकि मैंने सब्जेक्ट बना के इसको हाईलाइट कर रखा है अंडरलाइन करके रेड कलर में, ये सब्जेक्ट हो गया। जब आप आईएनजी फॉर्म में सब्जेक्ट देखते हैं तो आप सीधा सीधा मानकर चलिए कि वो जेरेंड है। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये अधिक से अधिक लोगों को वैक्सीन देना, और वो भी बहुत जल्दी से देना, जितना जल्दी हो उतना, जितना पॉसिबल हो उतना जल्दी, ये अनअचीवेबल टास्क था। ये मतलब कहें कि इसको अचीव नहीं किया जा सकता था। तो कह रहा है कि इसका मतलब ये था कि अधिक से अधिक लोगों को वैक्सीन देना, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी, ये अनअचीवेबल था, इसको प्राप्त कर ही नहीं सकते थे। कहने का मतलब क्या है कि पहले तो बहुत रेस्ट्रिक्शंस थे, आप पहले कॉमॉर्बिडिटी बताओ कि साथ में कोई बीमारी तो नहीं है, फिर मेडिकल हिस्ट्री भी दिखाओ, मतलब मेडिकल सर्टिफिकेट लेके आओ। तो ये जो प्रोसीजर था ना वैक्सीनेशन के लिए, इसके कारण जितना आप चाह रहे थे कि अधिक से अधिक लोगों को जल्द से जल्द वैक्सीन मिले, तो देखो दो चीज़ें हैं, एक तो अधिक से अधिक तो एज एज के बीच में डिग्री पॉजिटिव आ रही है, मैनी, है ना, फिर दूसरा एज क्विकली एज पॉसिबल, यहाँ भी डिग्री देखो पॉजिटिव आ रही है, है ना, as many people as quickly as possible, जितना मतलब अधिक से अधिक लोग जल्द से जल्द, ये संभव नहीं था प्राप्त करना क्योंकि इस प्रकार के प्रोसीजर कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर थे ये। सिंस अ वास्ट मेजोरिटी, अब कह रहा है क्योंकि, चूंकि वास्ट का मतलब विशाल होता है, ह्यूज होता है, मेजोरिटी का मतलब बहुत बड़ी संख्या में लोग मान लीजिए, तो वास्ट मेजोरिटी जो है पर्टिकुलरली विशेष करके the poor and those, the poor का मतलब यहाँ पे गरीब लोगों से है, पुअर वैसे एडजेक्टिव है लेकिन आप द लगा रहे हो इससे पहले, जब एडजेक्टिव से पहले द लगाते हो तो उसको आप प्लूरल नाउन मान सकते हो। The poor मतलब प्योर पुअर पीपल है, the rich होता तो the rich people होता, यहाँ पे the blind होता the blind people होता, तो ये the poor का मतलब पुअर पीपल है। तो चूंकि एक वास्ट मेजोरिटी विशेष करके गरीब लोग एंड those और वो लोग इन रूरल एरियाज जो कि ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं, आर इग्नोरेंट, वो लोग जो हैं वो इग्नोरेंट हैं, उनको मतलब क्या कहें कि उनको ज्ञान नहीं है इस बात का। इग्नोरेंट का मतलब कोई चीज़ की जानकारी ना होना, if you do not have any knowledge it means you are ignorant of particular thing. तो वो लोग जो हैं इग्नोरेंट हैं of their underlying disease. Underlying का मतलब यहां पे लेटेंट या हिडन से है, लेटेंट या हिडन मतलब छिपी हुई, निहित।
तो कह रहा है कि चूंकि वास्ट मेजोरिटी, विशेष करके गरीब लोग और कहें कि, अ, वो लोग जो ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं उनको तो पता ही नहीं है कि कौन सी बीमारियां हैं जो क्रॉनिक डिजीज हैं, काफ़ी लंबे समय से वो जूझ रहे हैं, कौन सी अंडरलाइंग डिजीज है, कौन सी छिपी बीमारियां हैं। The decision, तो डिसीजन जो है दो बिलेटेड, यद्यपि देरी से लिया गया, बिलेटेड मतलब देरी से लिया गया, टू मेक कॉमॉर्बिडिटीज रिडंडेंट। क्या डिसीजन लिया गया? डिसीजन ये था कि कोमॉर्बिडिटीज को रिडंडेंट मान लिया जाए। रिडंडेंट का मतलब अनइम्पोर्टेंट, सुपरफ्लुअस, फालतू, महत्वहीन, इसको महत्वहीन मान लिया जाए। मतलब कह दिया ना कि अब कोमॉर्बिडिटी के आधार पे नहीं बल्कि एज के आधार पर वैक्सीनेशन होगा। तो इस जो डिसीजन लिया गया है कि कोमॉर्बिडिटी के फैक्टर को रिडंडेंट मान लिया जाए वैक्सीन के लिए, तो ये जो डिसीजन है इज, ये डिसीजन जो है कमेंडेबल है। कमेंडेबल का मतलब है प्रेजवर्दी, ये प्रशंसा के योग्य है, ये काफी बेहतर है। प्रेजवर्दी को बोलते हैं कमेंडेबल। एक बार फिर समझें तो कह रहा है चूंकि एक वास्ट मेजोरिटी, विशेष करके गरीब लोग और वो लोग जो कि ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं, वो अग-, मतलब उनको पता नहीं है, वो इग्नोरेंट हैं किस बारे में, अंडरलाइंग डिजीज के बारे में, कि उनको कौन सी बीमारियां हैं जो लेटेंट डिजीज हैं वो पता नहीं है उनको। तो इस प्रकार से जो डिसीजन लिया है ये काफ़ी देरी से लिया है हालांकि, लेकिन फिर भी ये जो डिसीजन है कि कोमॉर्बिडिटी को आपने रिडंडेंट मान लिया है, इसको आपने एक महत्वहीन सुपरफ्लुअस मान लिया है वैक्सीन के लिए, ये प्रशंसा के योग्य डिसीजन है। ठीक है, ये डिसीजन सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब is है, और the poor and those ये जो सब्जेक्ट है इसकी वर्ब है वो आर है। ठीक है, आगे देखिए, as vaccine are a tool, अब कह रहा है चूंकि वैक्सीन जो है वो एक टूल है, टूल का मतलब माध्यम है, टू प्रमोट हेल्थ इक्विटी, किसके लिए कि वैक्सीन से आप क्या चाहते हो, वैक्सीन से आप हेल्थ इक्विटी को बढ़ाना चाहते हो। प्रमोट का मतलब बढ़ाना, उन्नत करना। हेल्थ इक्विटी का मतलब है कि सभी को समान अवसर है, स-, फेयर चांसेस हैं सभी के पास कि वो एक अच्छा स्वास्थ्य प्राप्त कर सकें, उसको बोलते हैं हेल्थ इक्विटी। इक्विटी का मतलब फेयरनेस होता है, जस्ट होता है, न्यायोचित, एकदम सही तरीके से जिसमें कोई भेदभाव ना हो, उसको बोलते हैं इक्विटी। तो कह रहा है चूंकि वैक्सीन जो हैं वो माध्यम है, टूल है, किसका माध्यम है, प्रमोट करने के, बढ़ाने के, क्या, हेल्थ इक्विटी को। तो ये वैक्सीन जो है वो सब्जेक्ट आपका हो गया, ठीक है, इसकी वर्ब है वो आर हो गई, ए डिटर्मिनर है, टूल नाउन है, टू प्रमोट है वो इन्फिनिटिव है, और हेल्थ इक्विटी है ये कंपाउंड नाउन बन रहा है। तो हेल्थ इक्विटी को बढ़ाने का एक माध्यम है ऑल अटेम्प्ट्स, इसीलिए जो सारे प्रयास हैं should be made, वो प्रयास किए जाने चाहिए, ये पैसिव वॉइस हो गया, ठीक है, क्योंकि बी के साथ थर्ड फॉर्म है, सभी प्रयास किए जाने चाहिए किसके लिए, to remove any artificial barriers. Artificial का मतलब फॉल्स मान लीजिए, है ना, कि कोई भी अगर गलत तरीके से या फॉल्स प्रकार के बैरियर्स हैं, रुकावटें हैं, जैसे कि कोमॉर्बिडिटी को बना रखा था, है ना, बैरियर, तो इस प्रकार के बैरियर्स जो हैं उनको हटा दिया जाना चाहिए, सभी प्रयास किए जाने चाहिए उनको हटाने के लिए। मोर सो, मोर सो मतलब कहीं ज्यादा बड़े स्तर पर, ग्रेटर इन एक्सटेंट, ठीक है, बड़े स्तर पर, when several states are witnessing a surge in cases, और खास करके तब बड़े स्तर पर जब अनेकों जो स्टेट्स हैं वो विटनेस कर रहे हैं, विटनेस का मतलब एक्सपीरियंस कर रहे हैं अ सर्ज, सर्ज का मतलब है इंक्रीज, बढ़ोतरी, ग्रोथ इन केसेज, जहां अनेकों राज्यों में केसेज में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, तो बाकी सब चीजों को गौण करो, सभी चीजों को पीछे छोड़ दो, सेकेंडरी मान लो, प्राइमरी चीज ये है कि वैक्सीनेशन होना चाहिए, ठीक है। फिर समझें, वैक्सीन्स सब्जेक्ट है, आर इसकी वर्ब है। चूंकि वैक्सीन्स जो हैं वो टूल हैं किसका, हेल्थ इक्विटी को प्रमोट करने का, इसीलिए सारे जो अटेम्प्ट्स हैं वो किए जाने चाहिए किसके लिए, आर्टिफिशियल बैरियर्स को रिमूव करने के लिए, और खास करके मोर सो अधिक तब when several states are witnessing a surge in cases, जब अनेकों केसेज स्टेट्स जो हैं वो केसेज में बढ़ोतरी यहाँ पे एक्सपीरियंस कर रहे हैं। वैक्सीन सब्जेक्ट है, आर वर्ब है, ऑल अटेम्प्ट सब्जेक्ट है, शुड बी मेड वर्ब है, सेवरल के साथ में नाउन प्लूरल लगता है, सेवरल स्टेट्स, स्टेट्स के बाद में आर इसीलिए है, ठीक है, और सर्ज का मतलब बढ़ोतरी है, नाउन है क्योंकि ए लगा हुआ है। आगे देखें, while hesitancy towards the two available vaccines, hesitancy का मतलब है हिचकिचाहट कि वैक्सीन लगवाना चाहिए कि नहीं, क्योंकि हमारे पास पर्याप्त आंकड़े नहीं हैं, हमें लगता है कि भाई क्या पता कहीं ये एडवर्स इंपैक्ट तो नहीं डाल देगी स्वास्थ्य पर, इसलिए तो ये हेजिटेंसी है। तो ये जो हिचकिचाहट है किसके लिए, जो दो अभी उपलब्ध वैक्सीन है भारत में उनके प्रति, वॉज पार्टली, ये हेजिटेंसी जो है वो आंशिक रूप से रेस्पॉन्सिबल जिम्मेदार थी किसके लिए, for the low uptake. Uptake का मतलब प्राप्त करना है ना, तो जो आपने वैक्सीन, वैक्सीनेशन जो करवाया है लोगों ने, इसमें लो अपटेक रहा, मतलब कम संख्या में लोगों ने वैक्सीनेशन करवाया। इसका कारण क्या था, आंशिक रूप से कारण यह था कि हेजिटेंसी थी, हिचकिचाहट थी लोगों में, ठीक है, इनिशियली शुरुआत में। फिर भी अब देखो वाइल से लेकर यहां तक की बात कंप्लीट कर दी, एक क्लोज पूरा हो गया तो इसको पढ़ेंगे। यद्यपि, ऑल्दो, यद्यपि जो हेजिटेंसी थी दो अवेलेबल वैक्सीन को लेकर वो आंशिक रूप से जिम्मेदार थी कि कम वैक्सीन लगाई गई शुरुआत में, फिर भी there is now increasing willingness, अब विलिंगनेस जो है बढ़, बढ़ गई है, अब इच्छा बढ़ गई है लोगों की, इंक्रीजिंग विलिंगनेस है, विलिंगनेस नाउन है, इंक्रीजिंग एडजेक्टिव है, प्रेजेंट पार्टिसिपल है। टू गेट वैक्सीनेटेड किसकी, वैक्सीनेट करवाने की, मतलब अपने आप को टीकाकरण करवाने की। गेट यहां पे पॉजिटिव वर्ब है, गेट के बाद जब आप एक और वर्ब लगाते हैं तो वो थर्ड फॉर्म के रूप में आती है, इतना सा समझिए आप, ठीक है। गेट के बाद में जब आप एक और वर्ब लगाएंगे तो वो थर्ड फॉर्म के रूप में आएगी। फिर समझो, वाइल से जब स्टार्ट करते हो आप तो दो क्लोज आपको मिलते हैं, दो क्लोज में से एक क्लोज तो वाइल से लेकर इनिशियली तक है, दूसरा क्लोज देयर से लेकर वैक्सीनेटेड तक है। तो यद्यपि हेजिटेंसी जो है दो अवेलेबल वैक्सीन्स को लेकर वो आंशिक रूप से जिम्मेदार थी कि शुरुआत में लो अपटेक रहा, ठीक है, फिर भी इंक्रीजिंग विलिंगनेस जो है, फिर भी इंक्रीजिंग विलिंगनेस जो है मतलब काफी ज्यादा बढ़ी हुई जो इच्छा शक्ति है वैक्सीनेटेड की, अब वो देखने को आ रही है। अब लोग इच्छुक हो, हो गए हैं कि उनको अधिक से अधिक मतलब संख्या में पहुंचकर वैक्सीनेशन करवाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हेजिटेंसी सब्जेक्ट था, इसकी वर्ब वॉज थी, पार्टली एडवर्ब है, रेस्पॉन्सिबल एडजेक्टिव है, इनिशियली वहां पे एडवर्ब था। फिर ये इंक्रीजिंग विलिंगनेस है, ये सब्जेक्ट हो गया, इसमें गेट वैक्सीनेटेड जो है, सॉरी ये जो है इसकी वर्ब जो है ये रही, क्योंकि देयर से स्टार्ट है तो वह पीछे मिलेगी आपको वर्ब, इन्वर्जन होता है।
आगे देखिए, while 0.8 million doses administered, administer का प्रयोग जब आप दवाई के लिए या वैक्सीन के लिए करते हो तो प्रदान करना, प्रोवाइड करना, गिव, इस अर्थ में लेते हो इसका मीनिंग। तो कह रहे हो कि while 0.8 million doses administered on February 25 was the highest, यद्यपि 0.8 मिलियन डोजेज, और ये कौन से डोजेज हैं जो एडमिनिस्टर की गई, कब मतलब दी गई, कब, फरवरी 25 को, वॉज द हाईएस्ट। तो ये जो संख्या है ना 0.8 मिलियन डोजेज की, ये हाईएस्ट थी। किससे पहले? Before the second phase begin, जब दूसरा चरण स्टार्ट हुआ था उससे पहले ये संख्या हाईएस्ट थी। द नंबर्स है, फिर भी the numbers have rising steadily, ये जो संख्याएँ हैं वो लगातार बढ़ रही हैं, there after उसके बाद, there after adverb है उसके बाद, after that increasing the gap between the two Covishield doses. अब कह रहा है कि जो, अ, दो कोविशील्ड डोज, देखो दो डोज लगती हैं, उसमें जो बढ़, बढ़ रहा जो गैप है कि एक वैक्सीन आज लगी, एक एक महीने के बाद, 4 से 6 सप्ताह में लगी, तो ये जो गैप जो है दोनों कोविशील्ड डोजेस के बीच में आंशिक रूप से, पार्टली आंशिक रूप से <coughs> एड्रेसेस, इसका मतलब है टैकल करना, हैंडल करना। तो ये जो गैप है ना वो क्या करता है, हैंडल करता है वैक्सीन शॉर्टेज को, कि वैक्सीन की जो कमी है ना उसको ये ठीक मतलब हैंडल कर लेता है, क्योंकि वैक्सीन की कमी है। लेकिन आपने कहा कि दूसरी वैक्सीन के लिए आपको एक महीने का टाइम लगेगा, तो इसलिए इतने समय में वैक्सीन की व्यवस्था हो सकती है, तो इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर देता है। फिर समझना, कह रहा है जहाँ 0.8 मिलियन डोजेज जो 25 फरवरी को दी गई वो हाईएस्ट थी सेकेंड फेज बिगिन होने, अ, स्टार्ट होने से पहले। जो संख्याएँ हैं वो लगातार धीरे धीरे बढ़ रही हैं उसके बाद में, ठीक है, इसके बाद संख्या बढ़ रही है। फिर कह रहा है जो ये बढ़ रहा जो गैप है दो कोविशील्ड वैक्सीन डोजेज के बीच का, ये आंशिक रूप से वैक्सीन शॉर्टेज की जो समस्या है उसको एड्रेस करता है, उसको सॉर्ट आउट करता है। तो ये eight million, zero point eight million doses administered ये सब्जेक्ट है, ये इसका वर्ब है। आप ये मत समझ डोजेज के लिए आ रहा है, ये इस पूरे के लिए आ रहा है कि जो डिजिट है उसके लिए। द नंबर सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब have been है, ठीक है। यट फिर भी ये एक एडवर्सेटिव कंजंक्शन है। The 7 day rolling average, rolling का मतलब है जो अकर होता है एक कंटिन्यूअस वे में, जो लगातार एक नियमित रूप से बार-बार में चीजें आती हैं आपके सामने, उसको रोलिंग बोलते हैं। जैसे हर 7 दिन में आपके सामने कोई चीज आ रही है तो उसको रोलिंग बोलते हैं, ठीक है। तो 7 दिन का, अब ये 7 दिन डेज क्यों नहीं किया, क्योंकि ये रोलिंग एवरेज है, एक तो एवरेज सब, अ, इसका नाउन है, और ये डे जो है ये नाउन मॉडिफायर है। जब आप कोई नाउन से पहले एक और नाउन लगाते हो तो नाउन मॉडिफायर बनता है। नाउन मॉडिफायर जो होता है वो एक एडजेक्टिव का काम करता है, और एडजेक्टिव का प्लूरल नहीं बनता, ये पता होना चाहिए आपको। तो फिर भी जो 7 दिन का रोलिंग एवरेज है कि हर 7 दिन में मतलब ये चक्कर घूमता रहता है, क्रॉस्ड 2 मिलियन डोजेज, इस एवरेज ने, इस औसत ने क्रॉस कर दिया क्या, 2 मिलियन डोजेज के आंकड़े को पर डे, कि हर दिन अब 2 मिलियन डोजेज लगने लग गई हैं। Only in the last couple of days, और ऐसा कब हुआ, पिछले 1-2 दिनों में, केवल पिछले 1-2 दिनों में ये सामने आया है। कपल ऑफ का मतलब इक्के दुक्के को बोलते हैं।
Only about 50.23 million doses have been administered as on March 24। अब कह रहा है कि केवल लगभग 50.23 मिलियन डोजेज जो हैं वो एडमिनिस्टर की गई, अगर आप बात करें इस डेट तक की, एज ऑन मतलब इस डेट की अगर बात करें, मार्च, अ, 24 की बात करें तो 50.23 मिलियन डोजेज ही अब तक दी गई हैं। और लेस देन 4 डोजेज पर 100 पीपल, या फिर यूँ कहें कि 4 डोजेज से भी कम प्रति 100 लोगों पर, प्रति 100 लोगों पर चार मिलियन, चार डोजेज से भी कम, लेस डिग्री कंपैरेटिव है, लिटिल इसकी पॉजिटिव डिग्री होती है, लेस कंपैरेटिव होती है, लिस्ट सुपरलेटिव होती है। डिग्री कंपैरेटिव के बाद देन लगता है तो लेस के बाद देन का प्रयोग है, ठीक है। आगे देखो, तो यहाँ तक की अगर बात करें तो ये सब्जेक्ट था, क्रॉस्ड इसकी वर्ब थी, ये सब्जेक्ट था, have been इसकी वर्ब थी। फिर यहाँ पे आगे देखिए, द वैक्सीनेशन प्रोग्राम, जो टीकाकरण कार्यक्रम है, has also been witnessing lukewarm participation. Lukewarm का मतलब होता है अनएंथुजियास्टिक, अनएंथुजियास्टिक मतलब उत्साहहीन, कोई जोश नहीं है, कोई उत्साह नहीं है, लोग इनडिफरेंट से हैं, उदासीनता है, उसको बोलते हैं ल्यूकवार्म, एडजेक्टिव है ये। तो वैक्सीनेशन प्रोग्राम जो है, साथ ही ये एक lukewarm participation by medical, private medical facilities, जो निजी चिकित्सा सुविधाएँ हैं, है ना, जो मतलब मान लो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, उनके द्वारा पार्टिसिपेशन बहुत कम देखने को मिल रहा है इस टीकाकरण कार्यक्रम में, वो थोड़े से उत्साहहीन नजर आ रहे हैं, ठीक है। तो ये सब्जेक्ट था, है जिसकी वर्ब थी, और मैंने कहा था कि ऑल्सो का प्रयोग आप मैन वर्ब से पहले कर लेते हैं, तो बीन से पहले इसने कर लिया। द रीजंस फॉर दिस, इसके लिए जो कारण है, besides the slow pace of expansion in some states, besides का मतलब होता है के अतिरिक्त, प्रेपोजिशन है, किसके अतिरिक्त, कि जो धीमी गति है एक्सपेंशन इन सम स्टेट्स की कुछ राज्यों के अंदर इसका जो विस्तार है वो धीमी गति से हुआ है, इसके अतिरिक्त कुछ कारण जो हैं, नीड टू बी, ये नीड जो है इसको देखकर आ रहा है, नीड टू बी फिक्स्ड, ये पैसिव वॉइस है, बी प्लस थर्ड फॉर्म, इसको फिक्स किए जाने की जरूरत है, इसको ठीक किए जाने की जरूरत है। तो कह रहा है इसके लिए जो रीजंस हैं उनको फिक्स किए जाने की जरूरत है, ठीक है। Besides the slow pace of expansion in some states, कुछ स्टेट्स में स्लो पेस ऑफ एक्सपेंशन है उसके, उसके अतिरिक्त भी कुछ राज्य हैं वहां पे वैक्सीनेशन धीमी गति से चल रहा है, स्लो एक्सपेंशन है, धीमा विस्तार है, है ना, इसके अतिरिक्त कुछ कारण और भी हैं इसके लिए, उन सभी को फिक्स किए जाने की जरूरत है। दो, द कोविड नाइनटीन वैक्सीनेशन, यद्यपि जो कोविड नाइनटीन टीकाकरण है, विच टारगेट्स अडल्ट्स, और ये इसी वैक्सीनेशन के लिए है, वो वैक्सीनेशन कार्यक्रम जो टारगेट करता है, लक्ष्य करता है किसको, एडल्ट्स को, जो युवा हैं उनके लिए टारगेट करता है, इज वास्टली डिफरेंट, ये वास्टली डिफरेंट है, बड़े स्तर पर डिफरेंट है from the universal immunisation programme. किसके लिए, ये डिफरेंट किससे है? डिफरेंट के साथ में फ्रॉम लगेगा प्रेपोजिशन। ये है यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, यूनिवर्सल सार्वभौमिक इम्यूनाइजेशन टीकाकरण प्रोग्राम कार्यक्रम। तो करें यद्यपि जो कार्यक्रम है ना वैक्सीनेशन का कोविड नाइनटीन वाला, जो कि एडल्ट्स को टारगेट करता है, जो युवाओं पर टारगेट करता है, ये और जो टीकाकरण कार्यक्रम चलते हैं उससे अलग है, ठीक है। India has the wherewithal, wherewithal मतलब रिसोर्सेज मींस संसाधन, धन कह सकते हो, रिसोर्सेज मींस। भारत के पास साधन है to accelerate daily vaccination rate, किसके लिए? तेज गति करने के लिए। एक्सेलरेट गति तेज कर देना, किसकी गति तेज करना? डेली वैक्सीनेशन रेट, कि प्रतिदिन टीकाकरण की जो दर चल रही है उसको तेज करने की भारत के पास इतना सामर्थ्य है, भारत में इतना रिसोर्सेज है कि वो डेली वैक्सीनेशन की रेट को बढ़ा सकता है, ठीक है। इंडिया सब्जेक्ट था, है जिसकी वर्ब थी। What is missing, what को देखकर इज है, और what is missing ये पूरा जो क्लोज है इसको देखकर इज है, ठीक है। तो क्या चीज है वो गायब है, क्या चीज है वो मिसिंग है? वो चीज है पॉलिटिकल विल, राजनीतिक इच्छा शक्ति टू अचीव that, इसको प्राप्त करने की, कि राजनीतिक इच्छा शक्ति इतनी नजर नहीं आ रही कि भारत का सामर्थ्य तो है, भारत के पास इतना रिसोर्सेज तो है कि कर सकता है, लेकिन पॉलिटिकल विल इतनी नहीं है कि इसको अचीव किया जाए। रिफ्लेक्टेड जो दिखती है, रिफ्लेक्टेड जो रिवील्ड है, जो मतलब कहें कि जो सामने है, उजागर है, जो दिखती है किसमें? Absent targets and awareness building exercises. कि एक तो राजनीतिक शक्ति मतलब यहाँ पे कमी किस चीज़ की है, राजनीतिक विल जो है, पॉलिटिकल विल है, वो कैसे देखो यहाँ पे नहीं दिख रही है, क्योंकि एक तो टारगेट्स एब्सेंट है, आपने लक्ष्य नहीं बना रखे कि हमें इतने समय में इतना पहुंचा देना है। दूसरा अवेयरनेस बिल्डिंग एक्सरसाइजेज, लोगों में जागृति फैलाने वाले काम आप नहीं कर रहे हो, है ना। तीसरा इंक्लूडिंग वैक्सीन सेफ्टी, अब ये जागृति किसके लिए चाहिए, लोगों में अवेयरनेस किसकी, कि ये बताओ कि वैक्सीन सेफ है एकदम, ठीक है, इंक्लूडिंग प्रेपोजिशन है। वैक्सीन साइट्स, लोगों को वैक्सीन साइट्स का जानकारी दो कि वैक्सीन लोगों को ऑनलाइन कैसे मतलब हम देखें, वो सब चीज़ों की जानकारी नहीं है। And permissibility of walk ins, walk in का मतलब होता है लोगों का आना और जाना बिना किसी अनुमति के, ठीक है, बिना किसी अनुमति के लोग आएं जाएं, टीकाकरण करवाएं, ऐसे की परमिसिबिलिटी नहीं है, ऐसा प्रकार से आपने अनुमति नहीं दे रखी है। तो ये सब पॉलिटिकल विल को दर्शाता है, ठीक है। फिर समझना कि भाई क्या चीज़ है जो मिसिंग है, वो चीज़ है पॉलिटिकल विल, कि आप इसको अचीव करने के लिए इतनी मजबूत पॉलिटिकल विल आपके पास नहीं है जो दिखती है। एक तो टारगेट से एब्सेंट है, टारगेट की कमी है। दूसरा अवेयरनेस बिल्डिंग एक्सरसाइजेज नहीं है यहाँ पे, इसकी कमी है। अब ये अवेयरनेस बिल्डिंग एक्सरसाइज में क्या शामिल है कि एक तो आप नहीं बता रहे कि वैक्सीन की सेफ्टी के बारे में जानकारी नहीं दे रहे, वैक्सीन साइट्स की जानकारी नहीं दे रहे हो, और दूसरा कि लोग आराम से बिना किसी अनुमति के आएं जाएं, टीकाकरण करवाएं, ऐसी परमिसिबिलिटी नहीं दे रहे हो, ठीक है। ऑल्सो साथ ही ये देखो नया वाक्य स्टार्ट हो गया, तो ऑल्सो का प्रयोग शुरुआत में भी हो सकता है। Unlike the immunisation programme, unlike ये होता है के विपरीत, मतलब ये जो टीकाकरण कार्यक्रम है उसके विपरीत। Over reliance on the CoWIN platform, over reliance अति निर्भरता, रिलायंस निर्भरता, ओवर लग गया, अति निर्भरता, आवश्यकता से अधिक निर्भरता किस पर, रिलायंस में ऑन लगेगा। कोविन प्लेटफॉर्म पर has made vaccination into a large passive facility based exercise, इसने क्या कर दिया है, इसने जो ये टीकाकरण है इसको तब्दील कर दिया है किसमें, बहुत बड़े स्तर पर पैसिव, निष्क्रिय फैसिलिटी बेस्ड एक्सरसाइज, सुविधा आधारित एक प्रक्रिया में, किसकी बजाय पब्लिक हेल्थ इनिशिएटिव, कि ये एक टीकाकरण कार्यक्रम किसके लिए था कि लोगों को लाभ पहुंचे, लोगों का लोक स्वास्थ्य जो है वो बढ़े, वो इनिशिएटिव उनको मिले, ठीक है। लेकिन इसकी बजाय ये फैसिलिटी आधारित एक्सरसाइज और एक निष्क्रिय एक्सरसाइज में तब्दील हो चुकी है, क्योंकि ओवर रिलायंस है कोविन प्लेटफॉर्म पर, ठीक है। लैक ऑफ माइक्रो प्लानिंग, अब देखो कमी, कमी किसकी, सूक्ष्म स्तर पर योजना बनाने की, बारीक से बारीक चीजों पर योजना बनाने की कमी। एंड आउटरीच एक्टिविटीज, आउटरीच का मतलब पहुंचना, कहीं तक, मतलब आपकी कहां तक आप पहुंच रहे हैं, कहां तक आप ये चीजें पहुंचा रहे हैं, वो आउटरीच एक्टिविटीज जो हैं are further impacting uptake, impact का मतलब अफेक्टिंग है ना, प्रभाव डालना। तो ये जो है आगे चलकर अपटेक को प्रभावित कर रहे हैं। एक तो माइक्रो प्लानिंग की कमी है और एक कैसे टीकाकरण पहुंचाया जाए, आउटरीच एक्टिविटीज जो हैं उनकी कमी है। इसके कारण क्या हो रहा है, ये दोनों चीजें जो हैं ये आगे प्रभावित कर रही है इम-, आ, किसको, अपटेक को, वैक्सीन अपटेक को, मतलब वैक्सीन जो लोगों को लगाई जानी है उस प्रक्रिया को प्रभावित कर रही है। क्लियरली स्पष्ट रूप से एडवर्ब है। There is a case for reaching out to people, तो ये एक केस है, इसकी वर्ब इज है। There is a case for reaching out to people to quickly increase vaccine uptake. अब कह रहा है स्पष्ट रूप से एक केस है for reaching out to people. Reach out का मतलब होता है लोगों तक जाना, लोगों तक सहायता पहुंचाना या किसी से सहायता प्राप्त करना, तो कि यहाँ पे सहायता, अ, पहुंचाने की बात है। तो यहाँ पे एक स्पष्ट एक केस है क्या, कि लोगों तक जाने का case to quickly increase vaccine uptake, ताकि जल्दी से इस वैक्सीन अपटेक का जो है, वैक्सीन की जो दर है, वैक्सीनेशन की जो दर है, उसको बढ़ाया जा सके। तो ये ऐसा केस बनता है कि लोगों तक जाएं और आप ये फटाफट से वैक्सीनेशन कार्यक्रम में तेजी लेकर आएं। तो ये था दोस्तों आज का एडिटोरियल। देखते हैं रिवीजन। सर्ज है, सर्ज का मतलब होता है इंक्रीज, डी से जोड़ेंगे पहले को। रिडंडेंट शब्द है, इसका मतलब होता है अननेसेसरी, फालतू, अनइम्पोर्टेंट। इमटीरियल का मतलब होता है इररेलेवेंट, असंगत, महत्वहीन। रोल आउट का मतलब होता है लॉन्च, बी से जोड़ देंगे। और वेयर विथल है, इसका मतलब होता है रिसोर्सेज, ठीक है, संसाधन, मीन्स। ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये इस वीक का अंतिम एडिटोरियल था, ठीक है। और आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। मुलाकात होगी अब संभवतः मंडे को या फिर ट्यूसडे को, क्योंकि होली का कार्यक्रम है, मैं भी व्यस्त रहूंगा, तो हो सकता है कि ट्यूसडे को हम मिले। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक्स अ लॉट।